हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज हम लोग एक बहुत महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि हाल ही में संसद ने क्या किया है, आपका एक डिजिटल बिल को पास किया है, जिसका नाम क्या है यहाँ पर डिजिटल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण बिल। इसे पार्लियामेंट द्वारा हाल ही में पास कर दिया गया। अगर इस बिल की ऐतिहासिकता में जाएँ तो कहा जाता है कि इससे रिलेटेड पहला बिल लाया गया था 2019 में, लेकिन कुछ यहां पे ऑब्जेक्शन हो जाने के कारण इस बिल को सरकार को वापस लेना पड़ा था। आगे चलकर सरकार ने इससे रिलेटेड आपका एक कमेटी बनाया, उस कमेटी की रिपोर्ट के आधार पर फिर से बिल तैयार किया गया और फिर से इसे प्रस्तुत किया गया। साथ साथ में तमाम इंस्टीट्यूशंस और बाकी संस्थाओं से भी इस बिल के संदर्भ में सुझाव मांगे गए थे, जिसमें कई सारी आपत्तियां आई। उन आपत्तियों को देखते हुए सरकार ने फिर से इसमें संशोधन प्रस्तुत किया और बिल को लेके आई। फाइनली सरकार ने इस बिल को 2023 में आपके मानसून सत्र में प्रस्तुत किया और इसे लोकसभा द्वारा पास कर दिया गया। इस बिल की विशेषता क्या है, इस बिल का उद्देश्य क्या है, क्यों लाया गया यह बिल, इन सारी चर्च बातों पर आज हम चर्चा करेंगे। साथ साथ ये जानेंगे कि ये बिल आपको क्या प्रोटेक्शन प्रदान करता है। आइए एक एक चीजों पे चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले देखें, यहां पे डेटा संरक्षण बिल जो लाया गया है भारत सरकार के द्वारा, इसका उद्देश्य क्या है। तो यहां पर देखिए, उद्देश्य कि प्रत्येक व्यक्ति के व्यक्तिगत डेटा की सुरक्षा के अधिकार के साथ साथ वैध उद्देश्यों के लिए डेटा का उपयोग करने के लिए मान्यता प्रदान करना। यानी कि यहां पर सीधे सीधे आपको कहा जाता है कि जो आपके व्यक्तिगत डेटा है, आज के समय में जैसा कि हम देखते हैं कि हम मोबाइल चलाते हैं, लैपटॉप चलाते हैं, ठीक है, ऐसे समय में हम क्या करते हैं, अपने डेटा को तमाम मीडिया प्लेटफॉर्म पे क्या करते हैं, शेयर करते हैं। जैसे आप फेसबुक हो गया, व्हाट्सएप हो गया, तो इनके माध्यम से क्या होता है, आपके डेटा शेयर होते हैं और डेटा क्या होते हैं कि देखते हैं हम कंज्यूम भी होते हैं, इकट्ठे किए जाते हैं। आपके डेटा का मिसयूज ना हो, इसीलिए यह बिल लाया गया है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपका एक राइट बनता है आर्टिकल 21 के अंतर्गत, अनुच्छेद 21 जो प्राण और दैहिक स्वतंत्रता जो आपको प्रदान करता है, उसी के अंतर्गत आपको राइट टू प्राइवेसी भी मिली हुई है, यानी आपके निजता का अधिकार भी मिला हुआ है, यानी आपकी प्राइवेसी भंग ना हो, इसके लिए भी इस बल, बिल का आना आवश्यक था।
तो इस उद्देश्य से आपके डेटा को सुरक्षित करना, लेकिन साथ साथ में इस बिल में यह भी प्रावधान है कि अगर सरकार चाहे तो आपके इस डेटा का प्रयोग राष्ट्रहित में कर सकती है। यह भी है सरकार को, यानी कि अगर चाहे सरकार की किन परिस्थितियों में इस डेटा का यूज करना है तो इसके लिए भी प्रावधान किया गया है कि सरकार इस डेटा का उपयोग कर सकती है। अब देखते हैं कि यहां पर जो ये बिल लाया गया है, ठीक है, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी, क्या आवश्यकता थी डिजिटल व्यक्तिगत डाटा संरक्षण बिल की। व्यक्ति को दैनिक जीवन में, जैसे हमारे रेगुलर यूज दैनिक जीवन की बात करें तो दैनिक जीवन में हमें जैसे बैंकिंग सेवा हो गई या फिर टेलीकॉम सेवा हो गई या चिकित्सा परामर्श इत्यादि में क्या करना पड़ता है, अपने डेटा देने। जैसे डेटा में क्या है भाई, पर्सनल डेटा का मतलब क्या है, यहां पे पर्सनल डेटा का मतलब है जैसे आपका नाम हो गया, आपका मोबाइल नंबर हो गया, ये पर्सनल डेटा में आएगा। आपकी ईमेल आईडी हो गई, ठीक है, ये आपका पर्सनल डेटा है। आप किसी कंपनी में काम करते हैं, अपना थंब लगाते हैं आप एंट्री और एग्जिट के समय, ठीक है, ये क्या है, आपका पर्सनल डेटा है। तो यहां पर हम लोग तमाम पर्सनल डेटाओं को शेयर करते हैं। तो यहां पे कहा गया कि अनचाहे सूचना को साझा करना पड़ता है सरकार या प्राइवेट अथवा सरकारी कंपनियों या अन्य लोगों से सेवाएं लेने के कारण इन सूचनाओं के दुरुपयोग की संभावना बनी रहती है। इस पर रोक लगाने के उद्देश्य से इस बिल को लाया जाना आवश्यक था। और क्या कह सकते हैं, सरकार को बेहतर जन कल्याण तथा बेहतर नियोजन के लिए देश में रह रहे लोगों का डेटा रखना आवश्यक होता है, जिसके कारण विशिष्ट कानून के अभाव में डेटा का दुरुपयोग रोक पाना कठिन कार्य था। हमारे देश के जो नागरिक हैं उनके डेटा का सरकार के पास भी रखना जरूरी होता है। पॉपुलेशन कितनी है, किस क्षेत्र में कितने लोग हैं, उनके एड्रेस, नाम इत्यादि, ये कलेक्शन रखना जरूरी होता है। लेकिन यहां पर क्या था कि अगर सरकार को यह अधिकार नहीं दिया जाएगा तो कोई भी व्यक्ति इस पे कंप्लेन कर सकता था। इसलिए इस बिल का लाया जाना जरूरी था कि साथ-साथ में क्या हो, इस जो भी डेटा है इनका प्रोडक्शन तो हो ही हो, साथ-साथ में सरकार को राष्ट्रहित में इसका प्रयोग करने का भी अधिकार मिल सके, इस उद्देश्य से यह लाया गया। संवेदनशील सूचनाओं की गोपनीयता को बनाए रखना एक बड़ा कारण था। जो भी संवेदनशील सूचनाएं होती हैं, जैसे आपकी कोई व्यक्तिगत सूचना है जो संवेदनशील है, जो सार्वजनिक नहीं होनी चाहिए, ठीक है, ऐसे चीजों को सुरक्षित रखने के लिए, गोपनीय बनाए रखने के लिए इस बिल का लाया जाना बहुत आवश्यक था।
डेटा संरक्षण कानून लोगों की निजता के अधिकार और सूचना के अधिकार की रक्षा करता है, जो संविधान के अनुच्छेद 21 के तहत मौलिक अधिकार है, एक फंडामेंटल राइट है। जैसा कि मैंने बताया कि आर्टिकल 21 के अंतर्गत ये आपका फंडामेंटल राइट बनता है, निजता का अधिकार, उसको सुरक्षित करने के लिए भी इस बिल का लाया जाना जरूरी था। तो ये कुछ तीन चार इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया इस बिल को लाए जाने की आवश्यकताओं के संदर्भ में। चलिए आगे देखते हैं कि data protection bill 2023 के प्रमुख प्रावधान क्या हैं। इसमें प्रमुख प्रावधानों को थोड़ा सा देखते हैं कि हम लोग क्या-क्या है ये। अगर इस पर बात करें तो इसके माध्यम से भारतीय डेटा संरक्षण बोर्ड नामक एक संस्था की स्थापना की जाएगी तथा उसके अधिकार और सीमाओं का भी उल्लेख सम्मिलित होगा। इस बिल में एक ऑर्गेनाइजेशन बनाने की बात कही गई है जिसका नाम होगा भारतीय डेटा संरक्षण बोर्ड। बोर्ड के रूप में इसका गठन किया जाएगा और इसका काम क्या होगा, साथ-साथ में ये क्या करेगी, इन सारे मामलों की जांच करेगी और साथ-साथ में उसके क्या अधिकार होंगी, क्या सीमाएं होंगी, ये सारा कुछ इस बिल में शामिल किया गया है। इस बिल में केवल व्यक्तिगत डेटा संरक्षण का प्रावधान है, गैर व्यक्तिगत डेटा इसके परिधि से बाहर रखे गए हैं। बड़ा इंपॉर्टेंट है भाई, यहां पर दो शब्दों का उल्लेख किया गया है। एक के यहां पे क्या किया गया है, व्यक्तिगत डेटा संरक्षण की बात कही, यानी आपके जो पर्सनल डेटा है उन्हीं को संरक्षित करने की बात कही गई है। जैसे मैंने कहा ना, आपका नाम हो गया, आपकी ईमेल आईडी हो गई, ठीक है, आपका मोबाइल नंबर हो गया, ये क्या है, आपके व्यक्तिगत डेटा है जिन्हें यहां पर क्या करना गया है, संरक्षण प्रदान किया गया है। गैर व्यक्तिगत डेटा जैसे किसी कंपनी का आप कह लें कि आईडी नंबर हो गया या उनका टिन नंबर हो गया, ठीक है, या उस कंपनी की ईमेल आईडी हो गई, वो इसके परिधि से बाहर रहेंगे। ठीक है, यहां पर केवल व्यक्तिगत यानी यहां पे व्यक्ति की जो पर्सनल डेटा है केवल उसी को सुरक्षित करने की बात कहा गया है। आगे देखते हैं, अगर आगे की बात करें तो यहां पे आगे प्रावधान क्या कह रहा है कि यूजर डाटा का इस्तेमाल करने वाली सोशल मीडिया फर्म को व्यक्तिगत डाटा की सुरक्षा करनी होगी। यानी अगर आप किसी भी सोशल मीडिया का यूज कर रहे हैं, फेसबुक हो गया, व्हाट्सएप हो गया, तो ऐसे कंडीशन में उस कंपनी का यह काम होगा कि वो आपके व्यक्तिगत डेटा को लीक न होने दे। ठीक है, साथ साथ में यह भी कहा गया भले ही वो कंपनी चाहे थर्ड पार्टी का यूज करती हो, थर्ड पार्टी के थ्रू आपके डेटा का यूज किया जा रहा हो, फिर भी उस कंपनी का दायित्व होगा कि वो आपके पर्सनल डेटा को यहां पर सुरक्षित और संरक्षित रखे। जैसे हाल ही में कुछ घटनाएं सामने आई, जब कोविड का दौर चल रहा था तो देखा गया कि जितने लोगों के कोविड वैक्सीन लगाए गए उनके डिटेल लिए जा रहे थे, वो डेटा कुछ समय बाद देखा गया लीक हो गया था।
साथ साथ में देखा गया कि एसबीआई बैंक के काफी यूजर्स के डेटा अचानक लीक हो गए थे। तो इन सब कारणों से इस बिल का लाया जाना काफी जरूरी था। इसके अलावा डाटा चोरी के मामले में कंपनी को डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड यानी डीपीपी, डीपीबी जो बनाई गई है और यूजर्स को सूचित करना होगा। अगर किसी का डाटा चोरी हो जाता है, किसी कंपनी से डाटा चोरी हो गया, ऐसे कंडीशन में क्या करना होगा, जो बोर्ड बनाया गया है डीपीबी, ठीक है, उसे और यूजर को यानी जिसका डाटा चोरी हुआ है उसको सूचित करना अनिवार्य होगा उस कंपनी को जिसके यहां से ये डेटा चोरी किए गए हैं या वहां से लीक हुए हैं। ठीक है, साथ साथ में देखिए अन्य क्या प्रावधान किए गए हैं। अन्य प्रावधानों में अगर यहां पर देखें तो यहां पे अन्य प्रावधानों में क्या कहा गया है कि बच्चों के डेटा और साथ साथ में शारीरिक रूप से, रूप से अक्षम व्यक्तियों के डेटा को अभिभावकों के इजाजत के बाद ही एक्सेस किया जाएगा। अगर किसी बच्चे का कोई डेटा है तो उसे, या फिर कोई शारीरिक रूप से विकलांग व्यक्ति है तो जो भी उसका अभिभावक है, ठीक है, जब तक उसकी अनुमति नहीं मिलेगी तब तक ऐसे डेटा को आप यहां पे क्या कर सकते हैं, डेटा को अभिभावक के इजाजत के बाद ही एक्सेस किया जा सकता है, उसे खोला जा सकता है, उसे सार्वजनिक किया जा सकता है। ठीक है, यानी कि माइनर होने की अवस्था में अगर कोई बच्चा वयस्क नहीं है तो अवयस्क होने की स्थिति में अभिभावक की अनुमति आवश्यक होगी। अभिभावक का यहां पे प्रयोग करने का मतलब क्या है, मतलब अगर बच्चे के माता-पिता हैं तो माता-पिता, अगर माता-पिता नहीं है तो ऐसी दशा में जो भी संरक्षक होगा उसकी अनुमति अनिवार्य होगी। क्योंकि इस तरह की कुछ घटनाएं अभी हालिया में काफी बढ़ती हुई दिखाई, दिखाई दी हैं कि कुछ बच्चों के पिक्स को क्या किया गया है, यहां पे मॉडिफाई करके गलत तरीके से सोशल मीडिया पर प्रस्तुत करने का काम किया गया है। तो ये काफी जरूरी था, तो ऐसी चीजों को इसमें शामिल किया गया। फॉर्म्स को एक डाटा सुरक्षा अधिकारी नियुक्त करना होगा और यूजर्स को इसकी जानकारी देना, देनी होगी। यानी कि जो भी फॉर्म्स होंगे जो इन डेटा को क्या करते हैं, सुरक्षित करते हैं, उन्हें क्या करना होगा, इसके लिए स्पेशली एक ऑफिसर अपॉइंट करना होगा और इसकी सूचना हमें क्या करना होगा, यूजर्स को भी देना होगा। केंद्र सरकार को भारत के बाहर किसी भी देश या क्षेत्र में व्यक्तिगत डाटा के ट्रांसफर को रोकने और प्रतिबंधित करने की शक्ति होगी, क्योंकि ये राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए अनिवार्य है। ये राष्ट्र की सुरक्षा के लिए अनिवार्य है कि अगर मान लीजिए जैसे कोई फेसबुक हो गई या व्हाट्सएप हो गई, भारतीय कंपनी नहीं है, अब वो डेटा को क्या कर रही है, किसी अन्य देश में सुरक्षित कर रही है। तो इसमें प्रावधान किया गया है कि ऐसे कंडीशन में आपको क्या करना होगा, भारत सरकार को यहां पे प्रतिबंधित करने का अधिकार होगा कि वो कह सकती है, शर्त लगा सकती है कि नहीं, डेटा आप भारत से बाहर नहीं ले जा सकते, आपको क्या करना होगा, भारत में ही डेटा को सुरक्षित करना होगा। ठीक है, इसके लिए प्रावधान किया गया है। साथ साथ में क्या होगा, अन्य प्रावधानों को देख लेते हैं। अन्य प्रावधानों में यहां पे सीधे सीधे क्या कहा गया है, कहा गया है कि डीपीपी फर्म को समन कर सकता है, उसकी जांच कर सकता है और कंपनी की किताबों और दस्तावेजों का निरीक्षण कर सकता है। यानी कि जो ये आपका डीपीपी नामक यहां पे जो ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है, ये जो ऑर्गेनाइजेशन बनाया गया है ये क्या कर सकता है, कंपनियों को जहां से डेटा लीक हो रहे हैं या जैसी समस्याएं आ रही हैं वहां पे क्या कर सकता है, उनके लिए समन जारी कर सकता है, उनकी जांच कर सकता है, साथ साथ कंपनी की किताबों और दस्तावेजों का निरीक्षण भी करके अपने निर्णय को रख सकता है। याद रखेंगे। डीपीपी उल्लंघन की प्रकृति और गंभीरता, यहां पे देखिए नेचर यानी किस प्रकार का उल्लंघन हुआ है और उसकी गंभीरता क्या है। प्रभावित व्यक्ति डाटा के प्रकार पर विचार करने के बाद फर्म पर जुर्माना भी लगा सकता है, यानी कि सजा का भी प्रावधान किया गया है इसमें, बिल्कुल आप लोग याद रखेंगे। इसके अलावा क्या किया गया है, इसके अलावा अगर हम लोग बात करें तो यहां पर यह विधेयक प्रावधानों का दो बार से अधिक उल्लंघन किया जाता है तो डीपीबी सरकार को किसी मध्यस्थ तक पहुंचने को ब्लॉक करने की सलाह दे सकता है। यानी कि यह सरकार को चाहे तो यहां पे सलाह दे सकती है कि अमुक व्यक्ति या अमुक संस्थान के साथ हम क्या करें, कोई भी डाटा का ट्रांसफर न किया जाए, उस पर प्रतिबंध लगा दिया जाए या उस पर रोक लगा दिया जाए। फर्म पे डाटा उल्लंघन, व्यक्तिगत डाटा की सुरक्षा करने में विफलता या डीपीबी और यूजर्स को उल्लंघन के बारे में सूचित नहीं करने पर यहां पर देखिए एक काफी बड़ी धनराशि के रूप में क्या किया है, जुर्माने की व्यवस्था की गई है। 250 करोड़ रुपए तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। तो यहां पर यह चीजें देख लिया। अब भारत में बात करें कि डेटा से रिलेटेड ऐसा नहीं है कि यहां पर पहली बार तो कानून बन के आया, लेकिन इसके पहले भी इससे रिलेटेड कुछ प्रावधान किए गए, जैसे IT संशोधन अधिनियम 2008 में आया था, ठीक है। इसके तहत क्या है, गोपनीयता का प्रावधान किया गया। हालांकि यह प्रावधान व्यापक रूप से कुछ स्थितियों के लिए विशिष्ट है, जैसे कि मीडिया मंचों पर किशोरों और बलात्कार पीड़ितों के नाम नाम प्रकाशित करने पर प्रतिबंध आरोपित करता है। 2000 में इस एक्ट के द्वारा क्या किया गया था, तो यहां पे 2008 में इस एक्ट के द्वारा सीधे सीधे यह प्रावधान कर दिया गया कि ऐसे जैसे किशोरों के नाम और बलात्कार पीड़ितों के नाम हम सार्वजनिक नहीं कर सकते हैं।
इसके अलावा देखें जस्टिस के एस पुट्टास्वामी बनाम भारत संघ 2017 में यह भी एक मामला काफी हाईलाइटेड रहा। अगर यहां पर देखें तो इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने नौ न्यायाधीशों की पीठ ने सर्वसम्मति से निर्णय दिया कि भारतीयों को संवैधानिक रूप से संरक्षित निजता का मौलिक अधिकार प्राप्त है, जो अनुच्छेद 21 में उपबंधित प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अंतर्निहित अंग है। ये भी हम लोग को थोड़ा सा याद रखना होगा। साथ साथ में यहां पे देखें जो एक कमेटी और बनाई जाती है जो काफी इंपॉर्टेंट थी, और इसी कमेटी की सिफारिश पे कहीं ना कहीं इसी की अनुशंसाओं के आधार पर हम देखते हैं कि जो 2023 में यहां पे डेटा संरक्षण बिल लाया गया है, इसी के अनुशंसा पे लाया गया है। सरकार ने अगस्त 2017 में न्यायमूर्ति बी एन श्रीकृष्ण, जो रिटायर्ड सुप्रीम कोर्ट के जज हुआ करते थे, अध्यक्षता में डेटा संरक्षण के लिए विशेषज्ञों की एक समिति गठित की थी। इसी समिति ने क्या किया था, जुलाई 2018 में अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की थी। इसी रिपोर्ट के आधार पर सुझाव मांगे गए थे, लेकिन सुझाव पूर्ण न हो पाए और फाइनली ये 2023 में बिल संसद में रखा गया, जिसे मानसून सत्र में लोकसभा द्वारा पास कर दिया गया है। ठीक है, तो ये आपका डेटा संरक्षण बिल से संबंधित प्रावधान, उसके उद्देश्य इत्यादि को मैंने बताया। Thank you, धन्यवाद।